हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है दो सिर वाला पक्षी। बच्चों, क्या आपने कभी किसी पक्षी के दो सिर देखे हैं? तो हमारी आज की कहानी भी दो सिर वाले पक्षियों की ही है। एक समय की बात है, एक जंगल में एक तालाब के किनारे पर दो बड़े ही सुंदर पक्षी रहते थे। उनका नाम था चिक्की और ट्वीटी। उन दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। वे कभी भी एक दूसरे से अलग नहीं रहते थे। उनकी दोस्ती देखकर जंगल के सभी जानवर उनसे बहुत खुश होते थे और कहते थे कि तुम दोनों का बस शरीर ही अलग है, परंतु मन तो एक ही है। जंगल के सभी जानवर उनसे कहते थे कि अगर तुम दोनों का शरीर भी एक ही होता तो कितना अच्छा होता। यह बात सुनकर उन दोनों पक्षियों के मन में विचार आया कि क्यों ना हम तपस्या करें। तो दोनों एक पहाड़ की चोटी पर जाकर तपस्या करने लगे। दोनों ने एक वर्ष तक कठिन तपस्या की। इस बीच कभी सर्दी, कभी गर्मी, कभी बारिश हुई, परंतु उनकी तपस्या लगातार चलती रही। फिर उन दोनों की तपस्या से खुश होकर उनके सामने एक देवी प्रकट हुई और उन्होंने कहा कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो वे दोनों पक्षी बोले कि देवी माँ, हम दोनों बचपन के दोस्त हैं, हम साथ साथ बड़े हुए हैं, हम चाहते हैं कि आप हम दोनों के शरीर को एक कर दो। तो देवी ने कहा, ये तो बड़ी ही विचित्र मनोकामना है। देवी माँ ने उन दोनों से कहा कि अगर तुम दोनों एक ही शरीर में रहोगे तो बहुत सारी परेशानियां आएंगी। तुम जब तक अलग-अलग रहोगे तब तक ही तुम्हारी दोस्ती रहेगी। शरीर एक होने पर तुम्हारी दोस्ती में दरार आ सकती है। परंतु वे दोनों दोस्त नहीं माने और आखिर में देवी माँ ने उन्हें शरीर एक होने का वरदान दे दिया और देखते ही देखते उनका शरीर एक हो गया, परंतु उनके सिर दो ही रहे। अब एक शरीर पाकर दोनों पक्षी बहुत खुश हुए और सोचने लगे कि देवी तो कितनी अच्छी हैं, उन्होंने हमारे शरीर एक कर दिए परंतु सिर दो ही रखे, जिससे कि हम आपस में बातचीत कर सकें। अब वो दोनों खुशी-खुशी अपने जंगल में वापस आकर रहने लगे। जंगल के सभी जानवर उन्हें देखकर बहुत खुश हुए कि अब तो दोनों के शरीर भी एक हो गए। सभी ने उनसे इस चमत्कार के बारे में पूछा।
तो उन दोनों पक्षियों ने अपनी सारी कहानी सबको बताई। कहानी सुनकर सब बहुत खुश हुए और ऐसे ही काफ़ी समय बीतता रहा। एक दिन वो दोनों भोजन की तलाश में घूम रहे थे तो अचानक उन्हें एक मांस का टुकड़ा दिखाई दिया। मांस का टुकड़ा देखकर उन दोनों के मुंह में पानी आ गया। मांस का टुकड़ा देखकर पहला सिर यानी चीकी ने कहा कि चलो आज तो स्वादिष्ट मांस खाने को मिला है। तो दूसरा सिर यानी ट्वीटी बोला कि मैं भी मछलियां खा खाकर तंग हो गई हूँ, मुझे भी मांस खाना है। तो पहला सिर बोला, नहीं, इसको मैंने पहले देखा है, इस पर मेरा हक है, और वैसे भी कोई भी खाए, पेट तो हमारा एक ही है, जिसको जो भी मिले वो खा ले। फिर अगले दिन उन्हें एक मछली मिली तो उस मछली को लेकर भी उन दोनों में लड़ाई झगड़ा होने लगा और इसी प्रकार रोज़ उन दोनों में किसी न किसी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा होता था। तो फिर उन्होंने सोचा कि अब हम इस शरीर में नहीं रह सकते, हमें फिर से देवी माँ के पास जाना चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि अब हमें इस शरीर से मुक्त करें। अब वे दोनों देवी के पास गए कि हमें इस शरीर के बंधन से मुक्त कर दीजिए। तो देवी ने कहा कि मैंने तो पहले ही कहा था कि यह सब बहुत मुश्किल है। और फिर देवी ने उन्हें पुनः आशीर्वाद देकर अलग-अलग कर दिया और वे दोनों खुशी-खुशी अपने घर की ओर चल दिए। तो बच्चों, मोरल ऑफ the story ये है कि हम जैसे हैं हमें वैसे ही खुश रहना चाहिए। तो आपको ये कहानी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Okay, bye bye, take care.